नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं आदासा माइंस की। nagpur WCL nagpur क्षेत्र अंतर्गत ये माइंस आती है आदासा माइंस, और यहाँ पे Shivam coal carrier private limited, यहाँ पे इनकी गाड़ियाँ चलती हैं, वॉल्वो गाड़ियाँ चलती हैं। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से यहाँ पे काम बंद है, लोगों के मन में एक डर है और इस काम को बंद करने के पीछे एक कारण क्या है, एक आतंक यहाँ पे फैलाया जा रहा है। जिस तरीके से आप वीडियो फुटेज सामने दिख रहे हैं, देख रहे हैं, उसमें आप साफ देख सकते हैं किस तरीके से लगभग 25 से 30 वॉल्वो गाड़ियों का नुकसान किया गया, इसे तोड़फोड़ किया गया है। सूत्र बताते हैं कि विजय भुजाड़े इस नामक व्यक्ति ने यहाँ पे कुछ लोगों को लेकर के गांव ग्रामीण वासियों को उकसा करके यहाँ पे Shivam coal carrier private limited जो कंपनी की गाड़ियाँ चल रही है उस गाड़ियों को तोड़फोड़ किया है। अब सूत्रों से जो जानकारी हमारे पास प्राप्त हुई है, WCL की और कुछ लोगों के आपसी कुछ झगड़े हैं नौकरी को लेकर के, कंपनसेशन को लेकर के। अब सवाल ये उठता है कि अगर WCL से अगर किसी को नौकरी चाहिए तो WCL से लड़े, WCL से बातचीत करे, उसके लिए नियम है, कानून है, संविधान है, न्यायालय है। लेकिन कोई प्राइवेट कंपनी जो काम कर रही है उसको तोड़ फोड़ करने की वजह से क्या इनको नौकरी मिलने वाली है? ये सिर्फ एक राजनीतिक शिकार हो रहे हैं। विजय भुजाड़े के खिलाफ एफआईआर भी की गई है, इनके साथियों पे भी मामला दर्ज किया गया है।
और बहुत अग्रेसिव मूड में आके इन्होंने यहाँ के सारे कर्मचारियों को भगा दिया, गाड़ियों को तोड़ी फोड़ी कर तोड़ा फोड़ी की है, ठीक है। और हम लोग भी थे जो कि अपनी जान बचा के भागे। इसमें 20 से 25 लाख रुपए का नुकसान है।
किसी भी सरकारी कंपनी के अंदर में कोई कंपनी काम करती है उसकी एक प्रक्रिया होती है, एक टेंडर किया जाता है जिसमें सिक्योरिटी डिपॉजिट वगैरह भी कंपनी वगैरह लेती है। जब कंपनी सिक्योरिटी डिपॉजिट लेती है, जिस कंपनी में कोई बाहर की कंपनी आके, प्राइवेट कंपनी आकर के काम करती है, अपनी करोड़ों की मशीनरीज वहाँ पे लगाती है, 200-300 लोगों को एक रोजगार का साधन देते हैं, तो क्या उसकी जिम्मेदारी WCL की यहाँ पे नहीं थी? क्या यहाँ पे WCL की जिम्मेदारी नहीं थी कि जो कंपनी वहाँ पे काम कर रही है उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी आखिर किसकी होती है? एक बड़ा सवाल अपने आप में उठता है। किसी भी कंपनी को जिसका जो टेंडर लिया है WCL में और काम कर रहा है उसकी जिम्मेदारी अगर WCL की है, तो फिर इस मामले में आदासा माइंस में यहाँ पे WCL अपने अंदर जो कंपनी काम कर रही है, उनके अंदर जो काम कर रही है कंपनी, उस पर कितनी ध्यान दे रही है, कितनी उसकी सुरक्षा को लेकर के WCL बंदोबस्त की हुई है, उस पर एक बड़ा सवाल उठता है। दोस्तों, सूत्र बताते हैं कि बालिया भुजाड़े किसी राजनीतिक नेता का शिकार हो रहा है और साथ में गांव वालों को भड़का करके गांव वालों को भी राजनीतिक शिकार कर रहे हैं। इनके ऊपर मामला दर्ज हो गया है। दोस्तों, आज ये घटना हुई है, ठीक है, गर्म माहौल है, लोग अच्छा लग रहा होगा शायद काम बंद करवा करके, कंपनी का नुकसान करके, सरकारी नुकसान करवा करके, लेकिन कुछ दिनों के बाद, आज नहीं कल नहीं परसों, कभी न कभी जो चीज़ें पुरानी हो जाएगी। जिन लोगों के ऊपर मामला दर्ज हुए हैं, जब वो कोर्ट कचहरी का चक्कर लगाएंगे तो शायद उन्हें याद आएगा कि विजय भुजाड़े इसने सबका शोषण कर लिया, इसने सबका यूज़ कर लिया और एक राजनीतिक शिकार हो गया। तो लोगों से भी हमारी यही अपील है कि इस तरीके से किसी भी कंपनी का नुकसान नहीं होना चाहिए, चाहे वो सरकारी संपत्ति हो चाहे प्राइवेट संपत्ति हो। अगर आपको किसी को लड़ना है, अपने लिए न्याय लेना है, तो उसके लिए न्यायालय है, संविधान है और सारी व्यवस्था है, कानूनी प्रक्रिया है। विजय भुजाड़े और उनके साथियों पर मामला दर्ज किया गया है। अगले एपिसोड में हम आपको बताएंगे कि आखिर इस पे सावनेर पुलिस क्या कार्रवाई करती है, क्या इन्हें राजनीतिक संरक्षण मिल रहा है या फिर पुलिस निष्पक्ष काम करेगी और यहाँ पे जो कंपनी काम कर रही है उसकी सुरक्षा पुलिस और WCL के अधिकारियों द्वारा की जाएगी। इस पे भी हमारी नज़र बनी हुई है। आप देखते रहिए आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। जय हिंद।